नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया ने जब पाकिस्तान के ऊपर बालाकोट एयर स्ट्राइक की थी तो उसके बाद में पाकिस्तान ने हमारे ऊपर हमला करने की कोशिश की थी और उस समय घटना ये हुई थी कि पाकिस्तान का एक F sixteen fighter jet shoot down कर दिया गया था हमारे मिग 21 के द्वारा, जिसे हमारे विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान उड़ा रहे थे। और उसके बाद से हमेशा से ही पाकिस्तान इसका डिनाई करता आया है। हालाँकि बहुत से इसके प्रूफ भी आए हैं, लेकिन फिर भी डायरेक्टली कोई एफ़ सिक्सटीन का कोई हिस्सा दिखाई नहीं दिया। और दोस्तों, अभी एक वेस्टर्न मिलिट्री हिस्टोरियन जो कि ऑस्ट्रेलिया के ऑथर और जर्नलिस्ट भी हैं, उनका दावा है कि कुछ यूएस ने ऐसा किया है, एक रिवार्ड दिया है अपने एक एयरमैन को, जिससे यह साबित होता है कि एफ़ सिक्सटीन को छिपाने के लिए यह किया गया है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, टॉम कोपर जो कि ऑस्ट्रेलिया के आथर, जर्नलिस्ट, इलस्ट्रेटर और साथ ही मॉडर्न मिलिट्री एविएशन के अंदर इंटरेस्ट रखते हैं, उन्होंने अपनी एक पोस्ट के अंदर दावा किया है कि अमेरिका के सार्जेंट कायल विल्सन को, जो कि एयरमैन रहे हैं यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स के, और वे शाहबाज एयरबेस पाकिस्तान के अंदर तैनात रहे थे मार्च 2018 से 19 तक, और साथ ही वे एक टेक्निकल सिक्योरिटी टीम जो यूएस एयरफोर्स की थी उसके सुपरिंटेंडेंट के रूप में भी 2019 तक रहे हैं। तो उन्हें दोस्तों अब एक अवार्ड दिया गया है, जिससे यह साबित होता है कि यह एफ सिक्सटीन को छिपाने के लिए किया गया है, उसके लॉस को छिपाने के लिए किया गया है। क्योंकि दोस्तों इन्होंने जब पाकिस्तान का एफ सिक्सटीन डिस्ट्रॉय हुआ था तो उस समय उसके कचरे को, उसके जो डैमेज्ड पार्ट थे उनको बखूबी छिपा दिया और किसी भी तरह की बात सामने नहीं आने दी, इसी वजह से अवार्ड दिया गया है। हालाँकि दोस्तों विल्सन की जॉब ये थी कि उन्हें पाकिस्तान एयरफोर्स के इस बात का ध्यान रखना है, इंश्योर करना है कि वे एफ सिक्सटीन का इस्तेमाल इंडिया के अगेंस्ट ना कर सके, क्योंकि ये यूएस और पाकिस्तान का एक एग्रीमेंट हुआ था इस एयरक्राफ्ट को देने के बाद में। लेकिन दोस्तों वे अपनी ड्यूटी के अंदर फेल रहे और अब उन्हें ही रिवार्ड दिया जा रहा है। दोस्तों पाकिस्तान एयरफोर्स के एफ सिक्सटीन को इंडिया के मिग 21 की रशियन आर सेवेंटी थ्री जो कि क्लोज कॉम्बैट मिसाइल थी उसके द्वारा शूट डाउन कर दिया गया, लेकिन इसको हमेशा ही पाकिस्तान की तरफ से डिनाई किया गया है। उनके आईएसपीआर की जो उस समय की एक बाइट आई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि दूसरा बंदा भी पकड़ा गया है, यानी जो दूसरा पायलट था वो भी पकड़ा गया है इंडिया का, लेकिन इंडिया के केवल एक ही पायलट को पकड़ा गया था, तो वो दूसरा पायलट कौन था। इसके अलावा बहुत सी तस्वीरें आई जिसमें देखा गया कि एक दूसरा फाइटर जेट शूट डाउन हुआ है और वो जमीन पर गिरते हुए भी दिखाया गया है धुएं के रूप में। और इन्हीं टॉम कूपर ने 2019 के अंदर यह भी क्लेम किया था कि चार पाकिस्तान के एयरफोर्स के पायलट ने उन्हें यह कंफर्म किया है कि उनका एक एफ सिक्सटीन फाइटर जेट का लॉस हुआ है, लेकिन बाद में इस सारी चीज को छिपा दिया गया।
और साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि वे उन पायलट्स का नाम नहीं ले सकते क्योंकि इससे उनकी ज़िंदगी को खतरा हो सकता है, क्योंकि वे अभी भी पाकिस्तान एयरफोर्स की सर्विस के अंदर हैं। और दोस्तों, टॉम कूपर की बात करें तो इनकी 21 बुक पब्लिश हो चुकी हैं, जो कि दोस्तों स्पेशली एक ऐसी भी है जो यूनिक अरब के मिक्स फाइटर जेट की सीरीज के ऊपर है। साथ ही वे बहुत ही रिस्पेक्टेड मिलिट्री एविएशन हिस्टोरियन है वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर। तो ऐसे में उनका दावा जो है वो बिल्कुल सही है और हम ये पहले भी देख चुके हैं कि किस तरह से पाकिस्तान ने जो वो एरिया था जहां पर इंडिया ने बॉम्बिंग की थी, पूरे एक से डेढ़ महीने के बाद में फॉरेन के जर्नलिस्ट को दिखाया था, जब उसके डैमेज को क्योर कर दिया गया, उसे पूरी तरह से सही कर दिया गया। तो ये बहुत सी ऐसी चीज़ें उस समय हुई थी जिससे ये तय होता है और इंडियन एयरफोर्स का जो दावा है वो बिल्कुल सही है कि F-16 को Shoot किया गया था। धन्यवाद, जय हिंद।